हम में से ज्यादातर लोग सुबह उठते हैं, ऑफिस, स्कूल या कॉलेज के लिए तैयार होते हैं, बस, ट्रेन, गाड़ी जो भी हो, हम उसमें बैठकर अपना सफर शुरू कर देते हैं, मगर एक बार भी हम उस व्हीकल या उस गाड़ी के बारे में नहीं सोचते जिसमें हम सफर कर रहे हैं। आज की लिस्ट में हम देखेंगे आज तक की बनाई गई 20 ऐसी अनोखी गाड़ियां जो आपको रोजमर्रा की जिंदगी में काम आने वाली मामूली गाड़ियों की सराहना करने पर मजबूर कर देंगी। नंबर 20, जिल 2906। ये अनोखी और अजीब से दिखने वाली गाड़ी एक स्क्रू ड्रिवन एम्फीबियस क्राफ्ट असल में एक रशियन वाहन है जिसे मूल रूप से इसलिए डिजाइन किया गया था ताकि अंतरिक्ष कैप्सूल को रिकवर किया जा सके। रशियन निर्माता जिल ने इस मिशन के लिए दो वाहन डिजाइन किए थे, 2906 और 4906। 2906 क्योंकि छोटी थी, उसे 4906 के ऊपर रख के सवारी की जाती थी जब तक उसे चलने लायक एरिया नहीं मिलता, और फिर 2906 को रिकवरी मिशन के लिए लागू किया जाता था। जमीन पर यह करीब 16 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से चलती है, वहीं दलदल में यह वाहन 20 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से चलता है। हालांकि बर्फ में, जो कि उसे चलने में सबसे ज्यादा मदद करती है, ये गाड़ी 45 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से चलती है। Number 19, the Caspian sea monster. इस वाहन की उड़ान के रूप और विधि के अलावा इसे नाम मिलने की कहानी भी उतनी ही विचित्र है। 1960 में अमेरिकन स्पाई सैटेलाइट्स को सिग्नल मिल रहा था रशिया में टेस्ट हो रहे एक अजीब से एयरक्राफ्ट का। सीआईए के कुछ मेंबर्स ने इस विमान का नाम उनके फ्यूजलाज से ट्रांसलेट करने में गलती और नाम मिला कैस्पियन मॉन्स्टर। हालांकि उस पे लिखे अक्षर का रशियन में मतलब था कोरबल मार्केट या prototype ship. Caspian sea monster एक एक्सपेरिमेंटल ग्राउंड इफेक्ट वाहन है जो कि तकनीकी तौर पर उड़ता जरूर है मगर सतह से बहुत ही करीब रहता है ताकि उसे ग्राउंड इफेक्ट का सहारा मिले। इसे और भी ज्यादा सफल बनाने की कोशिश में इस विमान को विशाल रूप से बनाने के लिए डिजाइन किया गया था। इस ग्रह पर उड़ने वाला सबसे बड़ा विमान था ये, जब तक ए एन टू टू फाइव ने उड़ान नहीं भरी थी। नंबर 18, V Z nine Avrocar. Cold war के दौरान मिलिट्रीज पूरी दुनिया में नए और कभी-कभी बहुत ही अजीबोगरीब क्राफ्ट्स बना रहा था, जिसमें यूएस मिलिट्री भी शामिल थी। यूएस और कनाडा के बीच एक संयुक्त प्रयास में वी जेड नाइन एवरोकार बनाई गई। इसे उड़न तश्तरी जैसे डिजाइन किया गया था और ये एक फाइटर एयरक्राफ्ट है जो कि हाई स्पीड और हाई एल्टीट्यूड पर जाने की क्षमता रखती है। असल में यूएस मिलिट्री चाहती थी कि इसे एक तरीके की फ्लाइंग जीप बनाई जाए। वर्षों बाद भी जब वी जेड नाइन के स्थिरता प्रणालियों में बार बार सफलता मिलती रही तो इस परियोजना को रद्द कर दिया गया। नंबर 17, फायरबर्ड एक्स पी टू वन। जब आप फायरबर्ड एक्स पी टू वन जैसा नाम सुनते हैं तो आपके दिमाग में किसी मसल कार की तस्वीर सामने आ जाएगी जो मार्केट में उन्नीस सौ सड़सठ में आई थी। हालांकि हम जिसकी बात कर रहे हैं वो शायद ही कोई सोच पाएगा। फायरबर्ड एक्स पी ट्वेंटी वन ये 370 हॉर्स पावर फाइटर जेट से प्रेरित टरबाइन पावर्ड रॉकेट कार है, जिसे देखकर लगता है कि इसे जमीन के लिए नहीं बल्कि आसमान के लिए बनाया गया था। बहुत बाद में इसके ओरिजिनल आइडिया से प्रेरित होकर एक ऐसी ब्रिटिश वाहन बनाई गई जिसने जमीन पर चलने वाली सारी गाड़ियों का वर्ल्ड स्पीड रिकॉर्ड ही नहीं बल्कि पहली ऐसी गाड़ी बनी जिसने साउंड बैरियर्स को भी तोड़ दिया। द थ्रस्ट एसएससी काफी एक जैसे आइडियाज और कॉन्सेप्ट्स को लेकर बनाई गई जो कि 1950 से थे।
Thrust S S C X P two one जैसी ही है, बस उससे बहुत ज्यादा बड़ी है और बहुत ही ज्यादा ताकतवर भी। नंबर सोलह, द बिग बनाना कार. एक बात बताओ, वो कौन सी गाड़ी है जो पिकअप जितना बड़ा है और एक बहुत ही ताज़ा केले जैसी भी है? और इसका जवाब भी मैं खुद ही दे देना चाहूंगा। वो इंसान जो इस गाड़ी को चलाएगा वो इस गाड़ी में ज्यादा अजीब होगा। तो पेश है द बिग बनाना कार. इस गाड़ी के मालिक और डिजाइनर स्टीव ब्रैथवेट ने खुद से जरूर एक सवाल पूछा होगा और फिर खुद ही ने खुद का जवाब भी दिया होगा। तो इन्होंने एक बहुत ही बढ़िया 1993 Ford F one fifty four by four ली और उसको बना दिया एक चलता फिरता केला जो चारों पहियों पर चल रहा है। स्टीव कहते हैं कि उनकी बरसों पुरानी तमन्ना इस गाड़ी ने पूरी कर दी और वो तमन्ना थी इस दुनिया का सबसे अजीब आदमी बनने की। नंबर पंद्रह, the B M W Gina concept car. ये अपना आकार बदलती बीमर महज एक डिजाइन नहीं, उससे बहुत ज्यादा है। इसने डिजाइनर्स के सोचने का तरीका बदल के रख दिया। जीना एक फैब्रिक शेल के साथ आती है, ना कि प्लास्टिक, एल्यूमिनियम या स्टील। फैब्रिक की वजह से गाड़ी अपना लुक बदल सकती है और शेप भी, और कुछ चीजें भी करती है, जैसे कि दरवाजा खोलना, हेडरेस्ट तैयार करना या फिर छत खोलना। वैसे बीएमडब्ल्यू, एक बात बताओ, ये कर कैसे लेते हो तुम लोग? खैर जाने दो। नंबर चौदह, the Kolim caravan. Designer Christian Sunena ने एक ऐसी गाड़ी डिजाइन की जिसे शायद देखने के लिए दर्शक ना इकट्ठे हों, मगर उन लोगों के कान जरूर खड़े हो जाएंगे जो एक मोबाइल जिंदगी जीना चाहते हैं। क्रिश्चियन कहते हैं कि कोलिम का मतलब है जिंदगी के बढ़ते हुए रंग। ये एक मोटर होम है, इसमें लिविंग एरिया है जिसमें टू टू फोर लोग अपनी अपनी सहूलियत से रह सकते हैं। पर सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि इस गाड़ी का आगे का हिस्सा अलग हो सकता है, जिससे सिर्फ फ्यूल बचाने के अलावा भी और भी कई फायदे हो सकते हैं। नंबर तेरह, Himiko water bus. Star Trek जैसी किसी फिल्म से बाहर आई जैसी दिखने वाली ये हिमिको वाटर बस है, जिसमें काफी मॉडर्न सुविधाएं हैं और बेहद खूबसूरत नज़ारे भी। इस वाटरक्राफ्ट को एक जाने माने आर्टिस्ट लिजी मत्सुमोटो ने डिजाइन किया था और इसे टोक्यो में लोगों के ट्रांसपोर्ट के लिए बनाया गया है, या कहें कि नज़ारे लूटने के लिए। नंबर बारह, लिपि डॉज गेरा। अगर आपको ये गाड़ी आपकी तरफ आती हुई दिखाई दे तो आप शायद रोड क्रॉस कर लेंगे, मगर इस वैन के लीड इंजीनियर माइक थिवोल्ट को इसमें डरने वाली कोई बात नहीं लगती। हाँ, माना छत पर बस एक सैंतीस फीट बड़ी तितली बैठी है बस, मगर जब ये पता चलता है कि ये 6000 स्क्वायर फीट वाले वाहन पर रंग बिरंगी बिजली भी चमकती है तो रात के नज़ारा बदल जाता है। सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें एक ऑन बोर्ड गीज फायर है जो बायोमास का फ्यूल बनाती है इस डॉज वैन के इंजन के लिए। नंबर ग्यारह, क्रिकेट बैट कार। एक हिंदुस्तानी जनाब सोच रहे थे कि इस बार क्रिकेट वर्ल्ड कप के लिए क्या किया जाए और फिर उन्होंने बनाई दुनिया की एक लौती क्रिकेट बैट कार। इसमें चार पहिए थे और एक 135 सीसी इंजन पर ये चलती थी। वजन करीब 300 किलोग्राम था और 60 किलोमीटर यानी कि 37 मील प्रति घंटे से चल सकती थी। बस एक ही सवाल है भाई, इससे क्रिकेट भी खेल सकते हैं क्या? नंबर दस, निमुथ पैरासोल। ये रेलिक 1930 में कुछ मायामी यूनिवर्सिटी के छात्रों ने बनाया था। वैसे तो इसे उड़न तश्तरी से मेल खाने की बातें उठती हैं, मगर निमुथ ये बताना चाहते थे कि एक गोल विंग भी हवाई जहाज पर लग सकता है। एक न्यूज़पेपर ने भी ये कहा कि पैराशूट प्लेन आँगन में लैंड कर सकते हैं और जब आसमान के सैर से दिल भर जाए तो अपने गैराज में पार्क कर दो। दुर्भाग्य से इस प्लेन को कबाड़ में डालना पड़ा क्योंकि इसकी फ्यूल एफिशिएंसी काफी नहीं थी और विंग की वजह से काफी बाधा आने लगी थी। Number नौ, the world longest limousine. 30 metre से भी ज्यादा लंबी ये लिमुजीन लंबाई की मिसाल है। एक हीटेड जकूजी, एक सनडेक, एक स्विमिंग पूल और बेड्स काफी नहीं थे। इस लिमुजीन में इतनी जगह है कि खुद का अपना हेलीपैड भी है। लोगों को एक नॉर्मल लिमुजीन नहीं मिल पाती भाई। और यहाँ देख लीजिए लिमुजीन में क्या क्या मिल रहा है। नंबर आठ, द वीना मोबाइल। यूएस की सड़कों पर शायद आपने ये अजीब सी गाड़ी देखी हो। करीब आठ वीना मोबाइल्स हाईवेज पर घूम रही हैं। सबसे पहले वीनर 1936 में बनाई गई थी और तब से कुछ 11 बना दी गई हैं। इस गाड़ी की खास बात यह है कि सिर्फ कॉलेज जाने वाले छात्र जो ग्रेजुएट होने वाले हैं वही इसको चला सकते हैं। हॉट डॉगर्स को हर साल एक पूल से चुना जाता है जिसमें करीब 2000 उम्मीदवार होते हैं। जो नहीं जीत पाते उन लोगों का दिल बहलाने के लिए एक समंदर में हॉट डॉग बोट भी काफी है। नंबर सात, बिग फुट। हमारी लिस्ट में अगली गाड़ी बाकियों से काफी ज्यादा पसंदीदा है। बिग फुट के निर्माता बॉब चैंडलर अपने इस विशाल निर्माण को सड़क पर ले आए उन्नीस सौ उन्यासी में। मॉन्स्टर ट्रक के नए वेरिएशन लगभग हर साल आते हैं। कम से कम तीन अलग बिग फुट की वेरिएशन को वर्ल्ड रिकॉर्ड्स दिए गए हैं। 2009 में बिग फुट को टॉप फाइव मार्केटिंग व्हीकल्स में भी शामिल किया गया था। ये गर्व की बात है क्योंकि उसके साथ यूएस नेवी ब्लू एंजल्स और यूएस एयरफोर्स थंडरबर्ड्स को ये सम्मान मिला है। नंबर छह, Lockheed Martin P seven nine one. ये काफी यूएफओ साइटिंग के लिए जिम्मेदार है। Lockheed Martin P seven nine one किसी बच्चे के लिए वास्तव में रखे खिलौने जैसी लगती है, ना कि एक वाहन। इसे बनाने का मकसद था कि एक ऐसा एयरक्राफ्ट बनाया जाए जिसकी तेजी हवाई जहाज की हो और बॉयंसी एक एयरशिप की। लॉकहीड मार्टिन इस आइडिया पे अब तक बने हुए हैं और इसे खरीदने वाले के लिए बेहतर बनाने की कोशिश में लगे हैं। वे कहते हैं कि पी सेवन नाइन वन बीस हजार फीट की ऊंचाई पर तीन हफ्तों के लिए उड़ सकता है, वो भी बिना रिफ्यूलिंग के। नंबर पांच, द कॉस्मिक मफिन। ये अनोखा विमान बाहर से बहुत ही साधारण सा दिखता है, मगर पानी में जाने के बाद नहीं। इस कॉस्मिक मफिन की असली कहानी यह है कि उन्नीस सौ उनहत्तर में होवार्ड हुएस एक नामचीन बोइंग बी थ्री जीरो सेवन, जिसे हुएस का फ्लाइंग ऑफिस भी कहा जाता था, वो अब उड़ नहीं सकता था। कुछ दिनों के बाद एक फोर्ट लॉडरडेल रियल्टर और पायलट केनेथ डब्ल्यू लंदन ने लैंडक्लिफ से इसे बचाया और अगले चार सालों तक इस पर काम करके इसको बदलकर हाउस बोट बना दिया। इसकी खास बात यह है कि अंदर की खूबसूरती बाहर से पता नहीं चलती। नंबर चार, B M W four two one nine L E। ये अजीब सी रेसिंग मशीन शायद अपने वक्त की सबसे तेज गाड़ी है। B M W four two one nine L E के बयालीस पहिए हैं, जिसका मतलब है कि ये बयालीस व्हील ड्राइव है। नाइनटीन पोर्शे इंजन, हर एक से आता है 459 हॉर्स पावर, जिसका मतलब है कि कुल मिलाकर सतासी सौ हॉर्स पावर बनता है इसमें, और सिर्फ एक ट्रांसमिशन। इस अनोखी बीमर में है एक टॉय ट्रंक। बीएमडब्ल्यू कहती है कि वो खिलौने से भरी है, उसे खेलने वाले चाहिए। नंबर तीन, कन्वर्टेबल फैट कार। अगर आपको स्मूथली डिजाइन वाली कार्स जो आज की मॉडर्न हेल्प से बन जाती हैं उसमें आपकी दिलचस्पी नहीं है तो एक मोटी और अजीब कन्वर्टेबल फैट कार शायद आपके लिए सही हो।
जहां बाकी के सारे स्कल्पचर्स ध्यान देते हैं चीजों को सही से शेप देने में, वॉल्यूम कम करने में, ऑस्ट्रियन स्कल्पचर एरविन वुर्म ध्यान देते हैं अपनी कला में और वॉल्यूम बढ़ाने का और चीजों को फैलाने का, और ये उनके बहुत सारे काम में देखा जा सकता है, जिसमें एक है फैट कार जो कि पोर्शे के साथ बनाई गई है। वोम कहते हैं कि यह अजीब दिखने वाली गाड़ी फर्क दर्शाती है ताकत, रईसी और वजन का। और मैं कहता हूं कि ये बस मुझे याद दिलाने के लिए है कि मैंने अब तक अपनी डाइट जो महीनों पहले से शुरू करना चाहिए थी वो अब तक नहीं की। नंबर दो, अलेक्जेंडर लिपिशियस एरोडाइन। एक कार्टून और एक कॉन्सेप्ट के बीच तैरता ये नमूना अलेक्जेंडर लिपिशियस एरोडाइन को इतिहास की किताबों में ले जाएगा इस दुनिया की सबसे अनोखी रचना के लिए। ये चीज जमीन से उड़कर कैसे और कहां जाएगी, ये सोचने के लिए सोचने का दायरा भी बढ़ाना होगा, फिर भी समझ में नहीं आएगा। इसकी वजह कोई विंग नहीं है और इसके सर का हिस्सा पूंछ के हिस्से से ज्यादा बड़ा है। इसे बनाया ये सोचकर गया था कि एक फ्लो चैनल काफी होगा इस वाहन को जमीन से उड़कर ऊपर जाने के लिए। इससे पहले वाले वर्जन में कॉकपिट भी हुआ करती थी, मगर टेस्ट वर्जन में हटा दिया। नंबर एक, इगोर सबोलेवस्की कॉन्सेप्ट व्हीकल। अब बारी है सबसे बड़े, ताकतवर और सबसे अनोखे वाहन की। यह है इगोर सबोलेवस्की की कॉन्सेप्ट व्हीकल। कार्यक्षमता और शक्ति का मिश्रण बनाकर एक ऐसी गाड़ी बनाई गई है जो दुनिया भर के ज्यादातर लड़कों और मर्दों के सपनों में आती है। ये कॉन्सेप्ट व्हीकल प्रेरित है एक रशियन कामाज टाइफून से। रूस अब भी एक multi functional modular armed mine resistant KamAZ Typhoon का इस्तेमाल करता है, मगर इगोर की ये कॉन्सेप्ट कार बड़े पैमाने पर इन सबसे अलग है। मगर फिर भी इतने बड़े वाहन को देखकर हम यही सोच सकते हैं कि हम व्हीकल डिजाइनिंग में कितने आगे आ चुके हैं और इससे आगे कहां तक जा सकते हैं। इस लिस्ट में आपकी सबसे पसंदीदा व्हीकल कौन सी थी दोस्तों, या आपको सबसे ज्यादा किसने चौंकाया? नीचे कमेंट सेक्शन में आकर मुझे जरूर बताएं। और हाँ, अगर आप यहाँ पर नए हैं और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसको सब्सक्राइब जरूर करें। देखने के लिए शुक्रिया।